तो hello guys, simulation array start कर रहे है, array math complete हो चुगा है, so first question, maximum non-negative sub array, देख के feel आ रही है कि negative sub array नहीं होना चाहिए, मतलब कि cadence लग रहा होगा, definitely, मतलब अभी तक यह फिला हो, so take a look at that, given an array of integers, a of length n, find out maximum sum sub array of non-negative integers, non-negative integer होने चाहिए, और maximum sum होना चाहिए, old amount है, the sub array should be contagious, array should be contagious, so clearly cadence दिख रहा है, मतलब अब तो, बिक्कुली, sum भी निकालना contagious भी होना चाहिए, और skipping the element is invalid, वही होता, contagious का मतलब, maximum sub array is defined, as is defined के जा रहा है, and find and return, कुछ note, so, अगर tie होता है, मतलब की, so, मतलब, length, मतलब, sum basically same आजाता है, दो चीज होगा, यानी की 1111, और 4, इनका sum सेम है, बट हमें का लिने, segment length and return, segment with maximum length, यानी की 1111, लिने है, अगर अभी भी टाए है, ठीक है, so, then return, जुद मिनिम्म, minimum starting index, मतलब की, अगर 13 है, और 31 है, मतलब length same होगी, ना, बट हमें 13 रिटर्न करना पड़ाए, देख लेते हैं, और हमें return क्या करना है, एरे रिटर्न दरना है, fine, so, इसको भी बहन देते हैं, हमें return करना है, एक winter, एरे, जिसका नाम है, answer, और वही same चीज, एक sum चाहिए होगा, जो starting में 0 होगा, एक, max sum चाहिए होगा, जो हर बार बता रहा होगा कि मेरा max sum आचुक है, up max sum आचुक है, left चाहिए होगा, right चाहिए होगा, तो मैं वह सब को 0 से initialize रख देते हैं, नहीं, minus 1 से रख देते हैं, इसको 1 से कर देते हैं, इसका significance भी सान दाएगा, क्यों कर रहा हूँ ऐसा, और, answer left रख देते हैं, एक answer left जो पने को required है, एक answer right, इसको उनों को minus 1, जो चाहिए होगा, ठीक है, सो scene चल ले अभी तक, और start कर देते हैं, for, चला देते हैं, पूरे array पर, i को increment कर देते हैं, अब, मुझे कब add करना है, जब i greater than, equal to 0 हो, else, else मुझे कुछ क्राम बढ़ना, right को तो हर बार बढ़ाना ही बढ़ाना है, चाह कुछ भी हो ले, right को बार बढ़ाना ही बढ़ाना है, right starting में 1 है, 1 होगा नहीं, 0 होगा है यहांपर, वो flip में 1 था, क्योंकि हमें वहांपर, 0 होगा है, उसकी बात नहीं कर दे, यहां पर बात कर दे, right को फिर फिर स्टार्ट करें, क्योंकि starting index 0 है, ठीक है, so right plus plus होगा, and, खीक है, fine है, और, अगर vi less than 0 जाथा, तो मेरे को left को अपने को आगे बढ़ाना, यानि की i plus 1, तो कि next value से i start होगा, ठीक है, अब, और sum में vi डाल देना, ठीक है, जब भी vi greater than 0 होगा, और इस time पर sum को मेरे को 0 बढ़ देना, sum को starting से start करेंगे, अब मैं बोलता हूँ कि, if sum is greater than max sum, और एक और बात बोली है, कि अगर tie हो जाता है, यानि कि sum की value, यानि कि और-और, sum की value, अगर max sum के बराबर हो जाती है, तो मुझे क्या check करना है, मुझे check करना है कि उनकी length क्या है, मतलब length, जादा वाले को length, सो अब length का क्या से निकालने का बहुत असान तरीक है, कि जो मेरे पास अभी तक answer में पढ़ा था, उसकी length मेरे पास कम है, जो अभी आ है, ठीक है, राइट बढ़ा होगा, मतलब यही तो होगी ना length, पुरानी length, माइनस नहीं वाली length, मतलब अगर पुरानी में length छोटी है, तो मुझे अपटेट करना है, सो मुझे max sum को क्या कर देना, sum कर देना, and answer left में मुझे क्या कर देना, मुझे left डाल देना, and answer right में मुझे right डाल देना, and I guess I'm done, done with this thing, ठीक है, सो, या, मतलब भूबया है, सब कर दिया है, मैंने sum better than, extra case भी handle कर लिया, बस अब उठा के busman को उठा के डाल देना है, vector में, but एक चीज़ और काम कर दे, अगर मैं मुझे कि सारी value negative थी, मतलब minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, ऐसा था, सो ये क्या return करेगा, ये तो कभी, इसमें जाएगा ही नहीं, तो मैं बोल देता हूँ, अगर मेरा answer left minus 1 है, अगर मेरा answer left minus 1 है, अब मुझे अपना ये काम करना है, answer left i less than answer right and i plus plus, क्या less than equal to, क्योंकि मैंने 0 से start किया, तो मैं answer में push कर दूँगा, answer में push कर दूँगा, क्या value of i, जो कि मेरा answer left से start हो गया, answer right तर, जारा होगा, and I guess, तो यहार एक और बहुत ही important application थी है, this was another application, of cadet, देखते हैं कुछ तर्की तो नहीं कि लिए, कलते हैं कि हैं काफी सारी, because, to, variable के declare करना पुले, और पुले, देखते हैं कि यहीं कि लिए पोड़ा, ाइट अपर देखते हैं कि देखते हैं कि तो तो नहीं कि लिए्गेशन tao तो, फ्रिफrec качеि अराढताफ है ऄय सकता है जाए्सटियन कि ते रमाटिन फ्रिम खलाट लाट है लाट स्बीबा के वाटे lat अंग खीमी उस खा मेर लिखना ले ग्याव onset ...... तक कुछिए गडवज गड़ गड़ अजयो लेदलिए लेदा को ... .... ... ... ... ... ... ये लोग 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 लेखिए ... ... ... ... कि यह सम आउट अफ इंडेक्स वांट से दिलादा है कि अपने को जब भी स्थम्या मैक्सिम्म अपर जब भी कल्कुलेट करना तो उसको लॉग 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 लिए वेरी इंपोर्टेट खिगा अब सम्मेट जयागा कोई इशो नहीं आएगा I guess नहीं आना चाहिए कर दिया सब कुछ लग्टेफाई जोचार चोटी जोटी भी स्थेक्स होगी थी and good to go I guess yeah fine so yeah बस यही था मतलब थोड़ा साथ है और समद्धाई so so actually हुआ क्या है यहां पर मैंने यहां पर 10 लिया मैंने यहां पर 1 लिया इसने क्या ठीक है यहां पर हमने 1 को लिया इसने क्या ठीक है फिर हमने 2 लिया ठीक है अभी तट सही ज़रा है 5 को लिया ठीक है पर यह अभी तक मेरे पास current left सब जगे आ चुका होगा left answer left मेरा 1 आ चुका होगा मतलब 0 आ चुका होगा answer right में मेरा answer right में 0,1,2 आ चुका होगा ठीक है और ठीक है and उसके बाद जैसे ही यहां पर हम आयेंगे यह बोलते हैं नहीं जी अपना left को आगे बढ़ा हमें यह नहीं चाहिए and sum को 0 कर दो अब यहां से start करेंगे so यहां से start करने के बाद हम 2 डाल देंगे 3 डाल देंगे 5 but इस से बढ़ा नहीं होगा 5,6,7,8 से बढ़ा नहीं जाएगा sum क्योंकि 5 is less than 8 तो अपडेट इन होगा उसके बाद left और right अपडेट होता रहेंगे but हमारे answer left, answer right, 0,2 रहेंगे इस ही अपने vector को इसमें push करते जाएंगे इस vector में and इसको return देंगे जहां भी इसको call किया गया you are done, ठीक है, so यह किया दा and yeah, वसी, so thanks झाल